Hello friends, good morning. मैं सुमन एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ YouTube channel India old age में। देखिए फ्रेंड्स, हमने जैन धर्म के बारे में डिटेल से काफ़ी कुछ पढ़ा है। इसी जैन धर्म को कंटिन्यू रखने के लिए हम यहाँ पर पढ़ रहे हैं जैन धर्म में पांच प्रकार का ज्ञान। तो आ, मतलब आ, मैंने इससे पहले आपको बताया है कि भाई जैन धर्म में द्रव्य क्या होते हैं, जैन धर्म में गणधर कौन थे, जैन धर्म में तीर्थंकर कौन थे, अर्थात जैन धर्म से संबंधित महत्वपूर्ण बातों का जिक्र हमने पहले वाले वीडियो में किया है। और इस वाले वीडियो में हम पांच प्रकार के ज्ञानों के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए, ज्ञान क्या होता है। ज्ञान मतलब मैं आपको समझाना चाहूँगी यहाँ पर कि ज्ञान हर व्यक्ति के अंदर होता है। ज्ञान किसी का दिया हुआ नहीं आता, ज्ञान अपने आप अंदर भरा हुआ होता है। किसी में ज़्यादा होता है, किसी में कम होता है। तो मनुष्य का जो जीवन है वह जिज्ञासाओं से जिज्ञासाओं से भरा हुआ है। अतः मनुष्य जो जानने की जो इच्छा रखता है और जानने के लिए जो काम करता है, जो क्रिया करता है, वो ही क्या होता है, ज्ञान होता है। ज्ञान है वह व्यक्ति में अपनी स्वयं की योग्यता होती है और सभी व्यक्तियों में ज्ञान है वो अलग अलग होता है। इसमें ज्ञान ग्रहण करने की जो शक्ति है वो भी अलग अलग होती है। जैसे एक ही क्लास में चार स्टूडेंट पढ़ रहे हैं, उनमें से ये तो है नहीं कि चारों के बराबर नंबर आएंगे, ठीक है ना, किसी के ज़्यादा आएंगे, किसी के कम आएंगे, कोई फेल भी हो जाएगा। तो मतलब अपनी अलग अलग क्षमता होती है ज्ञान ग्रहण करने की। तो ठीक है, इतना हमने थोड़ा समझा ज्ञान के बारे में। तो अब यहाँ हम ये देखेंगे कि जैन धर्म में ज्ञान कितने प्रकार का था बताया गया है और किस किस कैसे कैसे ज्ञान को हम ग्रहण करते हैं उसके बारे में बताया गया है। तो चलिए, जैन धर्म के अनुसार ज्ञान आत्मा का गुण है, ठीक है। आत्मा ज्ञानमय है, ज्ञान स्वरूप है। ज्ञान एवं ज्ञानी भिन्न माने जाते हैं। तो ज्ञान अलग चीज़ है, ज्ञानी अलग चीज़ है, ठीक है। ज्ञान को पांच भागों में विभक्त किया गया है। तो जैन धर्म ज्ञान के पांच भाग बताता है, वो कौन कौन से हैं? मतिज्ञान, श्रुतिज्ञान, अवधिज्ञान, मनःपर्याय ज्ञान और कैवल्य ज्ञान, ठीक है ना। अब हम यहाँ पर अलग अलग जो ज्ञान है उनके बारे में थोड़ा समझाएं आप, समझाएंगे आपको यहाँ पर। तो देखिए मति ज्ञान क्या होता है। मति, मति मतलब बुद्धि। हमारा जो बुद्धि से जो हम ज्ञान ग्रहण करते हैं वही क्या होता है, मति ज्ञान होता है। मन व इंद्रियों की सहायता से होने वाला, होने वाले अर्थ का ज्ञान अर्थात इंद्रिय जनित ज्ञान। तो जो व्यक्ति अपनी इंद्रियों से ज्ञान ग्रहण करता है उसे ही क्या कहते हैं, मति ज्ञान कहते हैं। और जो मति ज्ञान है ये प्राथमिक ज्ञान होता है, ये हर इंसान के अंदर होता है, ठीक है ना। फिर आपका दूसरा आता है श्रुति ज्ञान। तो श्रुति ज्ञान किसे कहते हैं, जो सुनकर ज्ञान ग्रहण किया जाए, ठीक है। तो जैसे कोई व्यक्ति कोई बात कह रहा है, आप उस बात को सुन रहे हो सुन रहे हो, ये तो है नहीं कि उसको सुनते जाओगे, आप उस बात में से कुछ न कुछ ग्रहण जरूर करोगे, तो वही आपका क्या हो गया, ज्ञान हो गया। आपको उनकी बातों से क्या ज्ञान हुआ, आपने क्या सीखा, यही क्या है, श्रुति ज्ञान है। बस बात यह है कि ये ज्ञान आप सुनकर ग्रहण करोगे। जैसे प्राचीन काल में जो वैदिक काल था उसमें क्या था कि भाई जैसे वेद थे उनको लोग बाग सुनकर ग्रहण करते थे, लिखा थोड़ी जाता था, वो सुनकर ग्रहण करते थे वो, उसके बाद उनको उन, उन, उन बातों के बारे में जानकारी होती थी। तो जो श्रवण ज्ञान है मन एवं इंद्रियों के द्वारा हुए अर्थ ज्ञान का वाच्यार्थ ज्ञान यानी पहले के ज्ञान की व्याख्या तथा अर्थ को सुनकर ग्रहण किया गया ज्ञान क्या कहलाता है, श्रुति ज्ञान कहलाता है। और ये ये ऐसे भी होता है भाई हमने एक जगह से किसी ज्ञान, किसी की बात को सुन के कोई ज्ञान ग्रहण करा और उसे हमने दूसरी जगह बताया, तो वो भी एक श्रुति ज्ञान ही तो हुआ। और इसका मतलब श्रुति ज्ञान का के बारे में हम सीधे से तरीके से समझ सकते हैं कि भाई जो चीज़ सुनकर ग्रहण की जाए। एग्जाम्पल के लिए हम वेदों को ले सकते हैं, वेदों का संग्रह इसी प्रकार से किया गया था। तो इस प्रकार से मति ज्ञान और आपका जो यह है श्रुति ज्ञान, ये दोनों प्रारंभिक ज्ञान है, ये हर व्यक्ति में होते हैं। मति ज्ञान भी श्रुति ज्ञान के बिना नहीं हो सकता, ठीक है ना। जैसे यदि किसी को सुनता ही नहीं है तो उसमें मति ज्ञान कैसे हो जाएगा। चलो थोड़ा बहुत पढ़ के कुछ ले लेगा, लेकिन श्रुति ज्ञान का होना बहुत ज़रूरी है। और इसके एग्जाम्पल में हम देख सकते हैं जैसे शास्त्र थे, ग्रंथ थे, शब्द हैं, अक्षर आदि के द्वारा जो प्राप्त ज्ञान है वही क्या है, श्रुति ज्ञान है, ठीक है।
अब अगला आता है अवधि ज्ञान। तो अवधि ज्ञान का मतलब क्या है? अवधि, अवधि यानी समय, काल। इस जो अवधि ज्ञान है इसको दिव्य ज्ञान भी कहा जाता है। तो जैसे हमने क्या है, हमने इमे, इमेज इमेजिनेशन करा कि भाई किसी भी तस्वीर के बारे में हमने सोच लिया पहले और बैठे बैठे उसके बारे में हमने तस्वीर बना भी ली। जैसे हम अमेरिका के बारे में सोचते हैं कि भाई वो कैसा होगा, नहीं होगा, वहाँ पे कैसे लोग बाग होते रहते होंगे, क्या खाते होंगे, ऐसे हम सोच लेते हैं, एक तस्वीर से बना लेते हैं दिमाग में। तो हम वहाँ गए तो नहीं, ऐसे ही हमने वहाँ के के बारे में सोच लिया। तो और वो भी एक मर्यादित सीमा में, ये नहीं है कि भाई सोचते रहे, सोचते कितनी देर सोचते रहोगे आप। तो इसका एक टाइम होता है, एक समय होता है इसका। तो ये दिव्य ज्ञान होता था, ठीक है, इसको अवधि ज्ञान कहा गया। मन व इंद्रियों की सहायता के बिना आत्मशक्ति से अमुक नियत मर्यादा सीमा तक के मूर्त पदार्थों की जानकारी देने वाला ज्ञान क्या होता है? अवधि ज्ञान, और इसको हम दिव्य ज्ञान भी कहते हैं, ठीक है। उसके बाद आपका आता है मनःपर्याय ज्ञान। ये क्या होता है? मनःपर्याय ज्ञान क्या होता है? एक मनुष्य के दिमाग में चलने वाले विचारों का आकार। जैसे कोई व्यक्ति बैठा है और उसके दिमाग में कोई बात चल रही है, फिर उसका ही कोई जो बहुत ज़्यादा उससे संबंधित व्यक्ति हो वो आता बोलता भाई तू किस चिंता में है, तेरे को क्या दिक्कत हो रही है, तू किसके बारे में सोच रहा है। और फिर वो बोल देता मैं बता देता हूँ, मैं अंदाज़ा लगा सकता हूँ कि भाई तू किसके बारे में सोच रहा है, और वो बता देता है। तो वो हो गया मनःपर्याय ज्ञान, मतलब किसी दूसरे व्यक्ति के मस्तिष्क का ज्ञान यदि आपको पता चल गया तो वो हो गया मनःपर्याय ज्ञान। तो एक मनुष्य के दिमाग में चलने वाले विचारों का आकार यदि दूसरा व्यक्ति पहचान सके तो वह है मनःपर्याय ज्ञान हो गया। फिर आता है कैवल्य ज्ञान। तो कैवल्य ज्ञान मतलब पूर्ण ज्ञान। महावीर जो स्वामी है उनको हुआ था ना कैवल्य ज्ञान, मतलब वो एक तरह से यहाँ पर आते आते क्या होता है, कैवल्य ज्ञान के यहाँ पर आते आते क्या होता है, जिज्ञासा खत्म हो जाती है आदमी की, इसके आगे कोई ज्ञान नहीं होता। मतलब अब संपूर्ण जानकारी उनको मिल गई है, मनुष्य के मन की जिज्ञासा जिज्ञासाओं का अंत हो गया है। अब वो ज्ञान और ज्ञान और जो ज्ञानी व्यक्ति है उसमें कोई वो नहीं रहा, फर्क नहीं रहा, अब दोनों एक हो गए, ठीक है। जैसे पूर्ण ज्ञान, निर्ग्रंथ एवं जितेंद्रियों को प्राप्त करने वाला ज्ञान, एकदम शुद्ध, संपूर्ण तथा अनंत ज्ञान जिस पर कोई आवरण नहीं होता, मन व इंद्रियों की सहायता के बिना तीनों लोक के तमाम मूर्त व अमूर्त पदार्थों को एवं मनोभावों को यथावत जानने वाला ज्ञान ही क्या होता है? कैवल्य ज्ञान है। इसके आगे कोई ज्ञान नहीं होता। मतलब आपको संपूर्ण बातों के प्रश्न प्रश्नों के उत्तर मिल गए। अब आपको किसी जिज्ञासा की कोई लालसा नहीं रही, कोई जानने की इच्छा आपकी नहीं रही। इसका मतलब आपको कैवल्य ज्ञान प्राप्त हो गया। ठीक है, तो कैवल्य ज्ञान संपूर्ण ज्ञान, जहाँ सभी ज्ञानों का अंत हो जाए, जब मन का मोह समाप्त हो जाए, इसमें ज्ञान और ज्ञाता दोनों एक हो जाते हैं और सब कुछ वर्तमान हो जाता है। ठीक है, धन्यवाद दोस्तों। आज हमने इस वीडियो में जैन धर्म के पांच प्रकार के ज्ञान के बारे में पढ़ा। इसी प्रकार बने रहें YouTube channel India old age पर। Facebook पे आप लाइक और शेयर करें, Twitter पे फॉलो करें और हमारे ब्रॉडकास्ट चैनल से जुड़े ताकि आपको नई नई जानकारी प्राप्त हो सके।